हेलो फ्रेंट्स मैं विकास और आप देख रहे हैं मेरा चनल बेफिकरे और आज आपके लिए आया हूँ ओमान का पैकेज हाला फैब के लिए अगर आप हाला फैब में प्लान कर रहे हैं अपने हॉलिडेज तो ओमान एक ऐसी जगा है आप वहां पर चाह सकते और इंजॉय कर में आपकेज लिए आते रहते हैं और मैं अपने म्यूलिऑ के लिए लेकर आता रहता हूं तो आज में लेकर आया हुँ ओमान का पैकेज जो हमान का पैकेज है वह हलला फैब की छुट्तियों के लिए है और अगर आप ब्लान कर रहे है तो сонलर इस package में होने वाला क्या-क्या है तो अब इस वीडियो में आपको पताना शुरू करता हूँ जो चीजे include है इस package में वो है कि एरपोर्ट आपको एरपोर्ट ट्रांसपोर्ट मिलेगा आपके एरपोर्ट से आपके होटल के लिए उसके बाद आपको hotel accommodation दिया जाएगा 4 nights के लिए 3 star hotel में और वहाँ पर breakfast भी include होगा और उसके बाद आपको 3 दिन sightseeing किया जाएगा half day sightseeing होगे इसके अंदर flight tickets include है तो यह चीज़े थी जो चीज़े include है अब क्या क्या चीज़े include नहीं है इसके अंदर meals include नहीं है इसमें personal expenses include नहीं है यह दोनों चीज़े इसपे include नहीं है और अब बात करते है कि अब बात करते है कि इसके अंदर इसका price क्या होने वाला है basically इसका price होने वाला 220 KD per person ठीक है तो यह तो price है is यह HALA FAB के लिए है और अगर आप जल्दी से जल्दी book कराते है तो definitely आपको यह price मिल सकता है because जिस तक आपको पता है कि हाला FAB के time पे flight के tickets काफी expensive हो जाती है तो यह price देना काफी मुश्किल हो जाता है तो जैसी आप यह वीडियो को देखे फटक से आप लोग फोर उठाए और अपना यह package को book करना शुरू करे तो यह ओमान का package बहुती जबरदस्त है और जो लोग भी ओमान जाना चाहते है क्योंकि मैं ओमान में दो साल रहा हूँ मुझे पता है कि ओमान बहुती खुबसूरत जगा है और अगर आप उमान जाने की कोशिश कर रहे है तो definitely वहां की जो grand box है उसे जरूर देखे because वो बहुती खुबसूरत है बहुती beautiful है और musket का जो musket का जो पुराना इलाका है जो musket सूख कोलते है उसे वहां पर जरूर जाए वहां पर आपको बहुती खुबसूरत सूख मिलेगी, दुकाने मिलेगी और वहां पर आप traditional shopping कर सकते हैं काफी बढ़िया जगा है and musket पे काफी सुंदर सुंदर parks है वो भी आप visit कर सकते हैं अब तो वहां पर नईने malls भी खुल सके हैं उसको भी आफ विजट कर सकते हैं और वहां पर कई dam भी है तो उस dam पर अगर आप जाना चाहे तो उस dam पर भी जा सकते हैं तो काफी चीज़े होने वाली है मैंने जो विजट किया है वहां पर एक sink hole है जो काफी famous है लोग उसको विल्ट करने जाते हैं और वहाँ पर टर्टल बीच है जहाँ पर स्पेशली टर्टल्स आके अपने बच्चे देते हैं तो वो वो चीज़ भी हमेंने देखी है बिकॉज मैंने वहाँ दो साल रहा है तो बहुत ही जबर्दस्त है और ओमान में करने के लिए बहुत कुछ है और बड़ा मज़ा आता है वहाँ रहने में और मैं रहता था मसकट में ओमान में दो साल रहा हूँ वहाँ पर काम किया है मुझे बता है लाइफ बहुत रिली नाइस और वहाँ पर Indian restaurant बहुत सारे है तो खाने पीने की तो कोई टेंशन नहीं और अगर आप detail itinerary इस package की लेना चाह रहे हैं तो definitely आप travelon को contact करें उनका number यहाँ पर आ जगा होगा तो उने contact करके उनसे बोलिये कि आप कोई detail itinerary पॉहमान के package की चाहिए तो उसके अंदर detail itinerary में होगा क्या आप देखिए detail itinerary में आप चार दिन वहाँ रहने वाले तो हर एक दिन आपको क्या-क्या घुमाया जाएगा क्या-क्या आप उस activities में करने वाले आपका वो जो पूरा detail वो बताया जाएगा तो definitely उसको आप मंगा ले उसको आप देख ले और आप देख ले कि कौन-कौन से जो spots है कौन-कौन से जो points है वो लोग उस पे cover कर रहे हैं तो जिससे कि आपको अपने travel plan करने में असानी होगी तो मेरी तो यही है कि आप लोग फटा-फट यह package को book कर ले जिससे कि जो price है 220 KD का वो आपको मिल पाए because flight tickets जल्दी-जल्दी बढ़ जाती है और हाला-फेफ के time पर आपको पता है कि everything is become very expensive so it is one of the package जो मेरे तेल के करीब है because मैं Oman रहे चुका हूँ और Oman बहुत खुबसूरत जगा है अगर आप जाते हैं तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है and यही कहता हूँ कि आप जो जो यह package को book करें प्लीज मुझे comment करके इस वीडियो में बताए और हमारा जो कोड है प्रोमोशनल कोड बेफिक्रे 07 यूज़ करें जिससे कि आपको अगर एडिशनल डिसकाउंट या एडिशनल कुछ भी गुडीज या फिर एडिशनल चीज़े मिल सकें आपको अगर आप बेफिक्रे 07 कोड बुक करते हैं ट्रैवलाउन को की तरफ से आपको जबर्दस पैकेश टुट्वंटी केडी में मिल रहा है ओमान का जाईए घुमिये फिरिये हाला में इंजॉई कीजिए और ये वीडियो खत्म करने से पहले जैसा मैं हमेशा बोलता हूँ आपसे रिक्वेस करता हूँ प्लीज डू सस्क्राइब आपर चैनल और ला कोईट में होने वाले नएने इवेंट्स के बारे में हम आप लोगों को बताते रहते हैं और अब मैं लाकरी में कहना चाहता हूँ आप लोगों से अलविदा